तो चलिए स्टूडेंट, कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको देनी है जो कि आपको पता होनी चाहिए आपके ओ या ए लेवल के जो बच्चे हैं उनके लिए, ठीक है। अभी जो आपके जनवरी 2022 के जो आपके सॉरी अगस्त के जो आपके एग्जाम हुए थे उनके रिजल्ट अभी आपके डिक्लेयर नहीं हुए हैं, ठीक है। तो उसका सभी लोग बेसब्री से जो है इंतजार कर रहे हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी तक जो है वो लिंक यहाँ पे एक्टिवेट नहीं किया गया। अगर आप जाके देखेंगे सर्च बाय कैंडिडेट या रजिस्ट्रेशन नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करके और 2022 पे लिंक पे जाएंगे तो देखिए अभी सिर्फ जनवरी 2022 का लिंक यहाँ पे एक्टिवेट है, ठीक है। तो यहाँ पे जब शो होगा JULY 2022 तब आपका जो रिजल्ट है यहाँ पे डिक्लेयर होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के और डेट ऑफ बर्थ डाल के तब आप यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है। तो ये कब तक यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा, तो जैसा कि Nielit ने डेट दिया है आपको पेपर लॉक करने की, मैं विद प्रूफ दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे जो डेट आपको दिखाई दे रही है 28 अक्टूबर, ठीक है। तो अगर ये डेट Nielit ने फिक्स कर दी है, यानी कि Nielit चाह रहा है कि 28 से पहले ही ए, सभी लोग अपना पेपर लॉक कर दें, तो फिर Nielit इस डेट को नहीं बढ़ाएगा और यहाँ पे जो आपका एक्टिवेट कर दिया जाएगा वो 28 से पहले आपको रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा आप समझे तो यही मान के चलिए 25 तक मान लीजिए आपका या 26 तक भी डिक्लेयर हो जाता है तो यहाँ पे आप डाल के देख देख पाएंगे। और फिर यहाँ पे इजीली आपको जाके करना है you have not may apply for exam पे और क्लिक है टू अप्लाई पे क्लिक करके जो भी फेल या पास होने के बाद आपके मॉड्यूल आएंगे, जैसे कि इनके केस में चारों इन्होंने लॉक किए हैं तो इस चारों में से जितने भी इनके पास या फेल होंगे फिर वो लॉक करने का ऑप्शन ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा है। तो सिंपल सा हम आपको बताना ही चाह रहे हैं कि आपका आफ्टर रिजल्ट के बाद आप क्या क्या कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा 25 26 या जब भी हो, या उससे पहले मान लीजिए आप 24 23 तक, तो उसके बाद आप सिंपल सा सीधा सीधा तो ये काम ये कर पाएंगे कि आपको पेपर लॉक करने का टाइम मिलेगा, ठीक है। तो एक तो प्रोसीजर ये हो गया नंबर वन स्टेप। दूसरा है जो बच्चे इसमें फेल होके आएंगे, ठीक है, जो फेल होके आएंगे तो उनके मन में डाउट रहेगी, वो आंसर की जो है मिलाए हुए रहेंगे हर किसी चैनल से, तो उनको लगेगा कि हमारे नंबर ज़्यादा होने चाहिए तो कम मिले हैं। तो उस केस में आपको फिर जाना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको रीटोटलिंग का ऑप्शन मिलता है, रीटोटलिंग और आंसर स्क्रिप्ट का, तो आपको जाना है रीटोटलिंग वाले पे और यहाँ से आपको अप्लाई करना है रीटोटलिंग का फॉर्म, ठीक है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा। आफ्टर रिजल्ट ये किया जाता है और विद इन फोर्टी फाइव डेज़ के अंदर, ठीक है, 45 डेज़ के अंदर इसको अप्लाई कर देना है। ये फॉर्म आपको मिलेगा, इसमें जो भी आपके मॉड्यूल वगैरह देखिए रीटोटलिंग थर्टी डेज बेसिकली लिखा है यहाँ पे, 45 डेज नहीं है, थर्टी डेज के अंदर मान लीजिए आपका रिजल्ट ट्वेंटी फाइव को मान लीजिए आ जाता है, तो इसको आपको अप्लाई कर देना है 25 नवंबर से पहले। अगर आप इसको अप्लाई कर देंगे तो आपका ये वैलिड माना जाएगा, आपका रीटोटलिंग किया जाएगा, ठीक है। इसकी जो फीस होगी यहाँ पे आप देख सकते हैं 200 और इस अकाउंट नंबर पे करके आपको भेज देना है, ठीक है।
तो सिंपल सा है, यहाँ पे जो भी मॉड्यूल होंगे आपके फेल होने के बाद वो आपको फिलअप कर देने हैं। तो दूसरा चीज़ आप ये कर पाएंगे, पहला EXAM LOCK हो गया, दूसरा आप रीटोटलिंग कर पाएंगे, और तीसरा आप कर पाएंगे, मान लीजिए बहुत से बच्चे होंगे जो कंप्लीट कर लेंगे ओ लेवल, तो वो चाहेंगे कि हम ए लेवल भी जनवरी में दे दें, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन जो है आपका टोटली जो है वो क्लोज कर दिया गया है, ठीक है। तो हो सकता है फिफ्टी फिफ्टी हम कह सकते हैं कि Nielit आपको एडमिशन के लिए ओपन करे, क्योंकि अगर ओपन करता है तो फिर उनको फिर से EXAM LOCK करने का पोर्टल की डेट भी बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है। तो इस कारण से हो सकता है कि ओ से ए लेवल वालों की डेट ना बढ़े और हो सकता है आपको JULY में फिर देना पड़ेगा, ठीक है। नो जो लेना चाहेंगे वो लेवल पास कर लेंगे, वो अगर ए देना चाहेंगे तो हो सकता है उनको JULY में देने का मौका मिले, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अभी आप ईजिली कर पाएंगे। इसके अलावा कुछ नहीं, जिनका एक्सपायर हो गया होगा तो वो लोग कर सकते हैं एक्सटेंड, लेकिन एग्जाम फिर उनको हो सकता है JULY में देने को मिलेगा अगर रजिस्ट्रेशन की डेट Nielit एक्सटेंड नहीं करता है तो, ठीक है। नहीं तो फिर आपके पास पांच ऑप्शन हो जाएंगे, एक EXAM LOCK, दूसरा आपका रीटोटलिंग वाला, तीसरा आपका re registration वाला, चौथा आपका ओ से ए वाला, और पांचवा हो जाएगा फिर न्यू रजिस्ट्रेशन वाला भी, ठीक है। तो पांच ये चीज़ें हैं जो आप कर पाएंगे आफ्टर रिजल्ट। हाँ, सिक्स नंबर एक और नोट कर लें, आपका प्रोजेक्ट भी जो है सबमिट होगा आफ्टर रिजल्ट, जो एक साथ अभी चार पेपर दिए होंगे, जिनके ऑलरेडी दो पास है वो अभी कर सकते हैं, जिनका चारों एक साथ दिए होंगे और वो अगर सबमिट करेंगे तो आफ्टर रिजल्ट ही होगा। तो ये छह चीज़ें हैं वो ईजिली आप कर पाएंगे आफ्टर रिजल्ट आने के बाद, ठीक है। तो thank you for watching.